पूर्णाचंद्र जी नमस्ते।
भारत के माननीय भारत के प्रधानमंत्री माननीय प्रधानमंत्री जी को मेरा प्रणाम।
पूर्णा जी जय जगन्नाथ।
जय जगन्नाथ।
हाँ बताइए, आप काम क्या करते हैं?
मैं Poornachand Beniya, मैं खेत में किसान काम करते हैं।
हम्म, और परिवार में कौन कौन है?
कौन परिवार में मेरा बीवी है, मेरा माँ है और मेरा तीन बच्चों हैं।
हम्म, अच्छा, किन किन सरकारी योजनाओं का आपको लाभ मिला है?
आ, सरकार योजना पहले उजाला, पीएम उजाला और पीएम किसान और पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना में लाभ उठाते हैं।
हम्म, तो क्या कभी सोचा था कि सरकार इस तरह की सुविधाएँ देने के लिए आपके घर तक आएगी, ऐसा कभी सोचा था?
हाँ जी।
नहीं सोचा था।
नहीं जी।
तो आपको सरकार पे भरोसा था?
हाँ जी।
अच्छा पूर्णा जी, ये बताइए कि जब आपको इन योजनाओं का लाभ मिला था तो अब आपके जीवन में क्या बदलाव आया, क्या परिवर्तन आया?
हाँ जी। परिवर्तन तो आया जी। पहले उजाला, हाँ, पहले जो वहाँ आग से रसोई करते थे वो हमको बहुत कष्ट होता था। जंगल जाकर लकड़ी ढूंढना चाहिए और घर लाकर वो लकड़ी को आग जलाते थे, बहुत परेशान आता था। अभी Ujjawala योजना में आया, गैस सिलेंडर फ्री मिला, एक चूल्हा फ्री मिला, इसलिए हमको अच्छा होगा और आसान से थोड़ा जल्दी से काम हो रहा है।
तो ये आप तो कोई खाना पकाते नहीं हो, खाना पकाते तो आपकी माताजी होगी या आपकी पत्नी होगी, आपकी बहन होगी, उनका क्या अनुभव है?
हाँ, हाँ। उसका जो आग में जो धुआँ निकलते हैं ना, उसका तबीयत को थोड़ा बाधा होता था, इसलिए अभी ठीक।
तो, तो घर के लोग आपको बधाई देते हैं कि आपने अच्छा काम किया, ऐसा बोलते हैं?
नहीं नहीं, ये अच्छा नहीं। अभी जो उजाला के तो अच्छा होती है।
हाँ, तो मैं जो बोल रहा हूं आपको समझ आता है?
हाँ जी। हाँ जी।
तो मैं पूछता एक हूं, आप जवाब दूसरा दे रहे हैं।
क्या जी?
आपके परिवार के लोग खुश हुए क्या?
अच्छा हो रहा है जी। हाँ जी।
अच्छा देखिए, आपका जीवन आसान हो गया, अब पत्नी को, माँ को, बहन को रसोई घर में थोड़ा समय बच रहा है, तो आप अपने बच्चों के विषय में भविष्य में सोचते हैं क्या? बच्चों को क्या बनाना चाहते हैं?
बच्चों को मैं आगे एक अच्छा डॉक्टर बनाने चाहता हूँ, अच्छा इंसान बनाने, अच्छा इंजीनियर बनाने चाहता हूँ।
तो ये जो संक आई है ना यात्रा आपके गांव में, जो लोग आए ना उनसे पूछिए कि इसके लिए मुझे क्या क्या करना है।
हाँ। हाँ जी।
आपके बच्चों के भी उन जो अफसर आए ना उनसे बात करा दीजिए, तो आपको पता चलेगा कि विकसित भारत की यात्रा आई है वो किस प्रकार से काम कर रही है।
हाँ जी। हाँ जी।
और पूर्णा जी, आपको मालूम है विकसित भारत संकल्प यात्रा यानी modi की गारंटी वाली गाड़ी अब वो आपके गांव में आ चुकी है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
अब देश को विकसित बनाने के लिए आप भी कोई संकल्प लीजिए।
हाँ जी।
लेंगे?
हाँ जी, लेंगे।
गांव वाले भी लेंगे?
हाँ जी, लेंगे।
आपके सभी युवा मित्रों को भी बताएंगे?
हाँ जी।
चलिए पूर्णा जी, आपसे बात करके अच्छा लगा, धन्यवाद।